हेलो फ्रेंड्स, मैं निशु लेकर उपस्थित हुए हैं Environment घटना चक्र की, जिसमें चल रहा है हमारा चैप्टर पारिस्थितिकी। आइए इसको पढ़ते हैं। पारिस्थितिकी जीव विज्ञान की एक शाखा है जिसमें सम, जीव समुदायों तथा उनके वातावरण के मध्य पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। जीव तथा उसके बाहरी वातावरण के बीच एक सक्रिय संबंध होता है। कुछ स्रोतों के अनुसार पारिस्थितिकी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? अठारह सौ पैंसठ में ई रीटर ने किया था। अर्नेस्ट हैकल ने पारिस्थितिकी या इकोलॉजी शब्द का प्रयोग ओइकोलॉजी के नाम से किया था। इसकी विस्तृत व्याख्या की किसने की? अर्नेस्ट हैकल ने। ओइकोलॉजी शब्द ग्रीक भाषा के दो शब्दों ओइक, जिसका मतलब है घर या आवास, तथा लोगोस का मतलब होता है अध्ययन करना, को मिलाकर बनाया गया है। अर्नेस्ट हैकल उन्नीस सॉरी अठारह सौ उनहत्तर के अनुसार जीवधारियों के कार्बनिक और अकार्बनिक वातावरण और पारस्परिक संबंधों के अध्ययन को पारिस्थितिकी अथवा पारिस्थितिकी विज्ञान कहते हैं। यूजिन ओडम यूजिन ओडम महोदय जो उन्नीस में देते हैं अपना अनु, अपना वक्तव्य के अनुसार पारिस्थितिकी प्रकृति की संरचना और प्रक्रिया का अध्ययन। पारिस्थितिकी क्या है? प्रकृति की संरचना और प्रक्रिया का एक अध्ययन है। आगे देखते हैं। वर्तमान समय में पारिस्थितिकी को व्यापक आयाम प्रदान कर दिया गया है। अब पारिस्थितिकी के अंतर्गत जंतु, वनस्पति एवं जलवायु ही नहीं वरन मानव समाज, उसके भौतिक पर्यावरण की क्रियाविधि का भी अध्ययन किया जाता है। अब होलिस्टिक वे में इसका अध्ययन किया जा रहा है पारिस्थितिकी का। उन वर्ष 1935 में एजी टॉन्सले द्वारा सर्वप्रथम पारिस्थितिकी तंत्र पारिस्थितिकी मतलब इकोसिस्टम की संकल्पना का प्रस्तावित किया गया था। इकोसिस्टम शब्द किसने दिया? तो एजी टॉन्सले ने दिया, जबकि अर्नेस्ट हैकल ने क्या दिया? इकोलॉजी शब्द का दिया था। एजी टॉन्सले के अनुसार पारिस्थितिकी तंत्र भौतिक तंत्रों का एक विशेष प्रकार होता है जिसकी रचना अजैविक एवं जैविक घटकों से होती है। इसके अनुसार पारिस्थितिकी तंत्र जो है खुला तंत्र होता है। पारिस्थितिकी तंत्र कैसा होता है? खुला तंत्र होता है। ये आकार में भिन्न भिन्न होते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र के अनुसार परिवर्तन होता रहता है। पारिस्थितिकी तंत्र पारिस्थितिकी तंत्र की विचारधारा को कार्ल मोबियस ने बायोसिनोसिस में तथा फोर्ब्स ने माइक्रोकॉस्म में कहा। कार्ल कार्ल मोबियस जो है उन्होंने क्या कहा पारिस्थितिकी तंत्र को? बायोसिनोसिस तथा फोर्ब्स ने माइक्रोकॉस्म कहा।
पारिस्थितिकी तंत्र प्रकृति की एक कार्यात्मक इकाई या फंक्शनल यूनिट के रूप में जानी जाती है। एक पारिस्थितिकी तंत्र जलाशय की एक बूंद जितनी छोटी भी हो सकती है। इसे सूक्ष्म पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं या माइक्रो इकोसिस्टम कहते हैं। वहीं दूसरी ओर एक पारिस्थितिकी तंत्र एक महासागर जितना बड़ा भी हो सकता है। मतलब अगर हम पारिस्थितिकी तंत्र को देखें तो एक छोटी सी इकाई भी हो सकती है और दूसरी तरफ देखें तो उसका सबसे बड़ा महासागर जितना बड़ा भी हो सकता है। हमारी पृथ्वी स्वयं एक विशाल पारिस्थितिकी तंत्र है। हमारी पृथ्वी क्या है? स्वयं में एक इकोसिस्टम है। जैवमंडल या बायोस्फीयर मिट्टी, जल, शैल तथा वायु से बनी हुई एक पतली परत है। जैवमंडल क्या है? मिट्टी, शैल, जल, वायु आदि से बनी एक परत है जो पृथ्वी के चतुर्दिक आवरण मंडल के रूप में व्याप्त है। मतलब चतुर्दिक मंडल मतलब इसका चौथा मंडल है। पह, पहला कौन है? स्थल मंडल, जल मंडल और आप लोग भी बताइए। जैसे हमारे तीन घटक हैं, स्थल मंडल हो गया पहला, फिर जल मंडल हो गया और दूस तीसरा हो गया हमारा वायुमंडल और चौथा कौन सा हो गया? जैवमंडल, जिसके अंतर्गत क्या है? मिट्टी, शैल, जल, वायु ये सभी आते हैं। तो इसीलिए हम इसको चतुर्थ चतुर्दिक आवरण या मंडल कह रहे हैं, जिसके साथ जीवित जीव लिविंग ऑर्गेनिज्म से संबंधित हैं। यह मंडल जीवों का भरण पोषण करता है। इस प्रकार जैव मंडल एक आधारभूत ग्रही तंत्र यानी बेसिक ग्लोबल सिस्टम होता है, जिसके जैविक बायोटिक एवं अजैविक एबायोटिक दो संगठक होते हैं। जैव मंडल के कितने संगठक होते हैं? दो, तो जैविक और अजैविक। ध्यातव्य है कि पारिस्थितिकी तंत्र एक प्राकृतिक इकाई है जिसमें एक क्षेत्र विशेष के सभी जीवधारी अर्थात पेड़ पौधे, जानवर, सूक्ष्म जीव शामिल हैं, जो कि अपने अजैव पर्यावरण के साथ अंतःक्रिया करके एक संपूर्ण जैविक इकाई बनाते हैं। इसकी प्रमुख विशेषताएं हैं। इसकी विशेषताएं क्या हैं देखते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र जीव मंडल में एक सुनिश्चित क्षेत्र धारण करता है। पारिस्थितिकी तंत्र एक कार्यशील क्षेत्र की क्षेत्रीय इकाई है। इसकी रचना तीन मूल संगठनों से होती है: ऊर्जा संगठक, जैविक या बायोम संगठक, अजैविक या भौतिक संगठक। पारिस्थितिकी तंत्र एक खुला तंत्र होता है। इकोसिस्टम एक ओपन सिस्टम होता है। पारिस्थितिकी तंत्र प्राकृतिक संसाधन होते हैं, अर्थात इसकी अपनी उत्पादकता होती है। किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र का समय इकाई के संदर्भ में पर्यवेक्षण किया जाता है।
पारिस्थितिकी तंत्र एक खुला तंत्र होता है क्योंकि इसमें ऊर्जा, पदार्थों तथा पदार्थों का लगातार निवेश, इनपुट तथा बहिर्गमन, आउटपुट होता रहता है। ध्यातव्य है कि बंद तंत्र में यह क्रियाएं नहीं होती, इनपुट आउटपुट बंद तंत्र में नहीं होता है। आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखते हैं, क्या कह रहा है। पारिस्थितिकी निम्नलिखित के बीच पारस्परिक संबंधों का अध्ययन है। जीव और वातावरण, मनुष्य और वन, मृदा और जल, पति और पत्नी। तो इसका आंसर है ए, जीव और वातावरण के तहत जो है पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। पारिस्थितिकी जीव विज्ञान की एक शाखा है जिसमें जीव समुदायों तथा उनके वातावरण के मध्य पारस्परिक संबंधों का अध्ययन किया जाता है। जीव तथा उसके बाहरी वातावरण के बीच एक सक्रिय संबंध होता है। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, पारिस्थितिकी तंत्र की संकल्पना को प्रस्तावित किया था। किसने किया था पारिस्थितिकी तंत्र के इकोसिस्टम की? जी टेलर ने, ई हंटिंगटन ने, डी आर स्टोटर्ड ने, टांसले ने। तो इसका आंसर है डी, टांसले ने पारिस्थितिकी या इकोसिस्टम शब्द को दिया था। वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में, सॉरी, 1935 में एजी टांसले द्वारा सर्वप्रथम पारिस्थितिकी तंत्र या इकोसिस्टम की संकल्पना प्रस्तावित की गई। एजी टांसले के अनुसार पारिस्थितिकी तंत्र भौतिक तंत्रों का एक विशेष प्रकार होता है जिसकी रचना जो होती है अजैविक एवं जैविक घटकों से होती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, निम्न में से कौन पारिस्थितिकी तंत्र के विषय में सही नहीं है? यह अजैव एवं जैविक दोनों संगठनों से युक्त होता है। इसकी अपनी स्वयं की उत्पादकता होती है। यह एक बंद तंत्र होता है। यह प्राकृतिक संसाधन तंत्र होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। सी सही नहीं है क्योंकि हमने पढ़ा है पारिस्थितिकी तंत्र एक खुला तंत्र होता है, न कि बंद तंत्र होता है। पारिस्थितिकी तंत्र एक खुला तंत्र यानी इकोसिस्टम एक ओपन सिस्टम होता है क्योंकि इसमें ऊर्जा, पदार्थों का लगातार निवेश तथा बहिर्गमन होता रहता है, जबकि यह बंद तंत्र में नहीं हो पाता है। पदार्थों का लगातार निवेश या बहिर्गमन नहीं हो पाता है बंद तंत्र में। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन एक पारिस्थितिकी तंत्र के संबंध में सही नहीं है? पारिस्थितिकी तंत्र या इकोसिस्टम किसी निश्चित स्थान, समय, इकाई के समस्त जीवों तथा भौतिक पर्यावरण का प्रतिनिधित्व करता है। यह एक कार्यशील इकाई है, इसकी अपनी उत्पादकता होती है, यह एक बंद तंत्र है। तो इसका आंसर है डी। डी नहीं सही है, हमने पढ़ा यह एक खुला तंत्र है, पारिस्थितिकी तंत्र एक ओपन सिस्टम है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, दो वक्तव्य दिए हैं, कथन और कारण। देखना है ये सही है या दोनों सही है या एक गलत है एक सही है। जीवमंडल एक खुला या विवृत तंत्र का उदाहरण है। हमने पढ़ा ये पारिस्थितिकी तंत्र क्या है, ओपन सिस्टम है। जीवमंडल में पदार्थ के प्रारंभिक निवेश के बाद पुनः नए पदार्थों का निवेश नहीं हो सकता, परंतु ऊर्जा के निवेश एवं बहिर्गमन बहिर्गमन पर कोई प्रतिबंध नहीं होता है। तो इसका आंसर है सी। ए तो सही है, लेकिन दूसरा जो आर कथन है वो कारण गलत है, क्योंकि हमने पढ़ा कि पदार्थों का बहिर्गमन और निवेश यानी इनपुट दोनों होता है। आइए इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। जैवमंडल बायोस्फीयर मिट्टी, शैल, जल तथा वायु से बनी हुई एक पतली परत है जो पृथ्वी के चतुर्दिक आवरण मंडल के रूप में व्याप्त सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र है, जिसके साथ जीवित जीव संबंधित हैं तथा जैवमंडल जीवों का भरण पोषण करता है। यह एक खुला तंत्र ओपन सिस्टम है, क्योंकि इसमें पदार्थों का लगातार निवेश तथा बहिर्गमन होता रहता है। ध्यातव्य है कि पारिस्थितिकी तंत्र में पोषक कभी पोषक या न्यूट्रिएंट कभी समाप्त नहीं होते हैं, ये बार बार पुनः चक्रित होते रहते हैं एवं अनंत काल तक चलते रहते हैं। हालांकि किसी भी किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का प्रवाह एक दिशी होता है। ऊर्जा का प्रवाह कैसे होता है? एक दिशी, मतलब सीधा अगर ऊर्ध्वाधर चल रहा है तो ऊर्ध्वाधर ही चलेगा, मतलब सबसे छोटा फिर उससे बड़ा फिर उससे बड़ा, ऐसे जाके ऊर्जा का एक दिशी प्रवाह चलता रहता है। तथा ऊर्जा का 10% भाग ही एक पोषण स्तर से दूसरे पोषण स्तर पर स्थानांतरित होता है। पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का निवेश तथा बहिर्गमन चलता रहता है। 10% का नियम आई होप आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जैसे यहाँ पे 100% कोई जीव ले रहा है ऊर्जा और उसके बाद जो अपनी अगली पीढ़ी को ट्रांसफ़र करेगा तो वो सिर्फ इसका 10%, 100 का 10% यानी सिर्फ 10%, 10 ही आगे ये ट्रांसफ़र करेगा। फिर ये अपना 10% उसके आगे वाले को ट्रांसफ़र करेगा, तो ऐसे ये चलता रहता है ऊर्जा का। पृथ्वी का सर्वाधिक बृहद पारिस्थितिकी तंत्र निम्न निम्नलिखित में से कौन है? जलमंडल, जीवोम, स्थलमंडल, जैवमंडल। तो इसका आंसर है डी, जैवमंडल। जैवमंडल बायोस्फीयर मिट्टी, शैल, जल तथा वायु से बनी हुई एक पतली परत है जो पृथ्वी के चतुर चतुर्दिक आवरण मंडल के रूप में व्याप्त है। सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र जिसके साथ जीवित जीव या लिविंग ऑर्गेनिज्म ऑर्गेनिज्म संबंधित हैं। यह मंडल जीवों का भरण पोषण करता है। इस प्रकार जैवमंडल एक आधारभूत ग्रही तंत्र है या बेसिक ग्लोबल सिस्टम है, जिसके जैविक एवं अजैविक, बायोटिक एवं अबायोटिक दो संघटक होते हैं।
अगला चैप्टर है पारितंत्र के घटक। किसी क्षेत्र के सभी जीवधारी यानी जैविक तथा वातावरण में उपस्थित अजैविक संगठक घटक संयुक्त रूप से पारितंत्र या इकोसिस्टम का निर्माण करते हैं। पारितंत्र जैविक और अजैविक घटकों से मिलकर बनी हुई एक रचना होती है। पारिस्थितिकी तंत्र जीवमंडल में एक सुनिश्चित क्षेत्र धारण करता है। पारिस्थितिकी तंत्र एक कार्यशील क्षेत्रीय इकाई है। पारिस्थितिकी तंत्र एक खुला तंत्र होता है। पारिस्थितिकी तंत्र प्राकृतिक संसाधन होते हैं, अर्थात इसकी अपनी उत्पादकता होती है। पारितंत्र के घटक हैं अजैविक एवं जैविक घटक। इसमें अजैविक घटक को हम तीन तरीके से बांट सकते हैं, भौतिक घटक, अकार्बनिक घटक और कार्बनिक घटक। भौतिक घटक में हम देखते हैं प्रकाश जो सूर्य से हमें मिलता है, तापमान, आर्द्रता, वायुमंडल, दाब और स्थलाकृति। तथा अकार्बनिक घटक में हम किस जल, मृदा, वायुमंडलीय गैसें, खनिज, चट्टान इत्यादि में बांटते हैं। तथा कार्बनिक घटक को हम कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा इन सब में बांटते हैं। और जैविक घटक को हम देख सकते हैं उत्पादक, उपभोक्ता, अपघटक, प्राथमिक उपभोक्ता और द्वितीयक उपभोक्ता, ऐसे हम इन सभी को कैटेगराइज कर सकते हैं। आगे भी है, देख लीजिए। अतः जीव मंडल में उपस्थित सभी घट संघटकों के वे समूह जो पारस्परिक क्रिया में सम्मिलित होते हैं पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं। जीव विभिन्न प्रकार के जैविक संगठनों द्वारा जीव मंडल का निर्माण करते हैं। जीव से जैवमंडल जैविक संगठन का सही क्रम। पहले जनसंख्या आएगी, फिर जनसंख्या, बहुत सारी जनसंख्या मिलकर समुदाय बनाएगा, और जब बहुत सारे समुदाय मिलकर पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं, और पारिस्थितिकी तंत्र क्या करता है, बहुत सारे पारिस्थितिकी तंत्र मिलकर भूदृश्य का निर्माण करते हैं। मतलब दो या दो से अधिक जनसंख्या का समुदाय, जनसंख्या मिलकर समुदाय का निर्माण, और बहुत सारे समुदाय मिलकर पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण, और बहुत सारे पारिस्थितिकी तंत्र मिलकर भूदृश्य का निर्माण करते हैं। एक ही जाति के जीवधारियों की संख्या को उनकी जनसंख्या कहा जाता है। दो या दो से अधिक जातियों की जनसंख्या मिलकर समुदाय का निर्माण करते हैं। कई समुदाय मिलकर पारिस्थितिकी तंत्र का निर्माण करते हैं तथा एक निश्चित भू क्षेत्र या भूदृश्य में एक या एक से अधिक पारिस्थितिकी तंत्र पाए जा सकते हैं।
अब पारिस्थितिकी तंत्र के घटक कौन कौन हैं? पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत जैविक संघटकों को दो प्रमुख भागों में विभाजित किया जाता है। पहला है स्वपोषित संघटक या घटक, परपोषित संघटक। तो स्वपोषित संघटक क्या होता है? ऑटोट्रॉपिक कंपोनेंट वे होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण अथवा रसायन संश्लेषण द्वारा अपना आहार स्वयं बनाते हैं, अपना भोजन वो स्वयं निर्मित करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? स्वपोषित घटक। अब इसमें कौन कौन से आते हैं? उपभोक्ता कंज्यूमर्स मानव सहित परपोषित जंतु होते हैं जो स्वपोषित पौधे प्राथमिक उत्पादक या प्राथमिक पोषक द्वारा उत्पन्न सॉरी उत्पादक जैविक तत्वों से अपना आहार ग्रहण ग्रहण करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता, पोषक या द्वितीय उत्पादक कहलाते हैं। वियोजक देखते हैं डीकम्पोजर्स या जिसको हम अपघटक कहते हैं, वे सूक्ष्म जीव होते हैं जो मृत पौधे, जंतुओं, अन्य जैविक पदार्थों को सड़ा गलाकर वियोजित या विघटित करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? डीकम्पोजर या अपघटक कहते हैं। इसी प्रक्रिया के दौरान ये अपना आहार ग्रहण कर लेते हैं और जैविक तत्वों की पुनर्व्यवस्था भी यही करते हैं। प्रकृति में पारिस्थितिकी तंत्र को दो प्रमुख श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है, वे स्थलीय एवं जलीय तंत्र कहलाते हैं। घास स्थल, वन तथा मरुस्थल स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र के उदाहरण हैं। घास हो गया, वन, मरुस्थल, ये सभी क्या हैं? स्थलीय पारिस्थितिकी तंत्र के उदाहरण हैं। जलीय पारिस्थितिकी तंत्र के उदाहरण कौन से? झील, नदियाँ, समुद्र आदि जो हैं ये जलीय पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत आते हैं। प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र मानवीय गतिविधियों द्वारा मानव मानवीकृत पारिस्थितिकी तंत्र में परिवर्तित हो सकता है। उदाहरणतः घास स्थल प्रदेश के बहुत बड़े भाग को जोतकर उसे सस्य भूमि यानी कृषि योग्य भूमि में परिवर्तित किया जा सकता है मानव के द्वारा। मानव ने प्राकृतिक वनों के बड़े भाग को काटकर उस भूमि पर कृषि कार्य किया है, अतः वन, झील, घास का मैदान प्राकृतिक पारितंत्र है, जबकि धान का खेत मानव निर्मित कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है। जो मानव द्वारा किया जाता है कार्य, कुछ भी उसमें इधर उधर या उलट फेर किया जाता है तो वो क्या होता है? कृत्रिम तरीके से हो जाता है, उसका नाम कृत्रिम हो जाता है। पारिस्थितिकी तंत्र को निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है। जैसे हम देख सकते हैं तीन भागों में इसको बांटे हैं, पहला है स्थलीय, फिर जलीय, फिर मानवकृत।
स्थल में वन, घास, मरुस्थल आ रहा है, जबकि जलीय में हम अलवणीय जलीय और लवणीय जलीय देख सकते हैं, जिसमें तालाब, झील, झरना आएगा। और लवण में आएगा लवण झील, ज्वार नदमुख, समुद्र इत्यादि जो है लवणीय जल में जल में आएगा। मानवकृत क्या हो जाता है, जैसे कृषि, खेत खलिहान, जल जीवशाला, अंतरिक्ष यान, ये सब क्या करता है, मानव निर्मित करता है, इसलिए मानवीकृत यह कहलाता है। पृथ्वी के लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग पर जलीय पारिस्थितिकी तंत्र का विस्तार है, अतः यह तंत्र विश्व के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला हुआ है। सागरीय या महासागरीय पारिस्थितिकी तंत्र सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र होता है। तो ये पूछा जाता है क्वेश्चन में कि सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है, तो सागर या महासागर का जो पारिस्थितिकी तंत्र है वो सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र है। सागरीय पारिस्थितिकी तंत्र अपनी रासायनिक संरचना के कारण स्थिर रहता है। सागरीय जलधारा, सागरीय जल खारा होने के साथ ही घुलित ऑक्सीजन या डिजॉल्व ऑक्सीजन ऑक्सीजन प्रकाश व तापमान के स्थिर रहने के कारण सबसे स्थिर तंत्र है। समुद्र विश्व समुद्र विश्व का विशालतम पारिस्थितिकी तंत्र या इकोसिस्टम है। पृथ्वी पर विद्यमान जलमंडल हाइड्रोस्फीयर का लगभग 90 प्रतिशत भाग समुद्री जल होता है। समुद्री जल में सर्वाधिक व्याप्त लवण सोडियम क्लोराइड है। पृथ्वी पर पाए जाने वाले विभिन्न समुद्र आपस में मिले हुए हैं, ये बटे हुए नहीं हैं, जैसा कि स्थलीय महाद्वीपों के बीच देखने को मिलता है। ध्रुवों या पोल्स तथा मध्य रेखा इक्वेटर के तापमान में बहुत अधिक अंतर है। इस इससे समुद्री धाराएँ उत्पन्न होती हैं। इन समुद्री धाराओं के कारण जल का जल का सारे समुद्र में एक सा मिश्रण बना रहता है। इस कारण तापमानों का स्तरण जैसा कि झीलों में होता है नहीं होता नहीं हो पाता है और जल में ऑक्सीजन की कमी भी नहीं होने पाती। समुद्र में ज्वार भाटे आते रहते हैं, जिससे जल स्तर बदलता रहता है। समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र स्तरण पाया जाता है, मतलब एक स्तर पाया जाता है जो इस प्रकार से है। ये आप देख लें। पारिस्थितिकी तंत्र में प्रत्येक पोषण स्तर से आगे बढ़ने पर ऊर्जा का ह्रास होता है। इसी कारण उत्पादकों की संख्या, जो उत्पादक हैं उनकी संख्या उपभोक्ताओं से अधिक होती है। उत्पादक की संख्या जो भोजन बनाते हैं उनकी संख्या अधिक होती है जो भोजन ग्रहण करते हैं उनसे। पारिस्थितिकी तंत्र में शाकाहारियों की संख्या मांसाहारियों से अधिक होती है। मतलब सबसे ज़्यादा संख्या किसकी होती है पारिस्थितिकी तंत्र में? शाकाहारियों की, उसके बाद मांसाहारियों की।
आइए क्वेश्चन देखते हैं फर्स्ट। जहाँ जीव रहता है वह सटीक जगह को कहते हैं आवास, पारितंत्र, निकेत या नीच, बायोम। तो इसका आंसर है ई, या तो एक से अधिक हो सकते हैं या तो इसमें से कोई नहीं। तो आइए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। किसी प्रजाति विशेष के पौधे या जीवों या अन्य जीवधारियों के रहने की जगह एक्चुअल लोकेशन आवास या हैबिटेट कहलाता है। जब कोई पादप या जंतु समुदाय किसी बृहद भौगोलिक क्षेत्र पर निवास करता है तो उसे बायोम कहा जाता है। उदाहरण क्या है? वन, घास, स्थल, रेगिस्तान, tundra biome. Question number two है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पारितंत्र या इकोसिस्टम शब्द का सर्वोत्कृष्ट वर्णन करता है? एक दूसरे से अन्योन्य क्रिया करने वाले जीवों या ऑर्गेनिज्म का एक समुदाय, पृथ्वी का वह भाग जो सजीव जीवों या लिविंग ऑर्गेनिज्म द्वारा आवासित हैं, जीवों या ऑर्गेनिज्म का समुदाय और साथ ही वह पर्यावरण जिसमें वे रहते हैं। इसका ऑप्शन है फोर। फोर ऑप्शन देख लेते हैं क्या कह रहा है। किसी भौगोलिक क्षेत्र के वनस्पति जात और प्राणी जात, तो इसका आंसर है सी। किसी क्षेत्र के सभी जीवधारी तथा वातावरण में उपस्थित अजैव घटक संयुक्त रूप से पारितंत्र या इकोसिस्टम का निर्माण करते हैं। पारितंत्र जैविक व अजैविक घटकों से मिलकर बनी हुई एक रचना होती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, अधोलिखित में कौन सा जीव कौन सा जीव से जैवमंडल तक जैविक संगठन का सही क्रम है? सबसे पहले हमने देखा था जनसंख्या आएगा, जब कई जनसंख्या मिलते हैं तो समुदाय बनता है, कई सारे समुदाय से पारिस्थितिकी तंत्र बनता है और बहुत सारे पारिस्थितिकी तंत्र से भूदृश्य बनता है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कृत्रिम पारितंत्र है? तालाब, खेत, वन, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर है खेत। वन, तालाब, झील प्राकृतिक पारितंत्र हैं, जबकि बगीचा तथा खेत मानव निर्मित या कृत्रिम पारितंत्र कहलाते हैं। जो मानव निर्मित होता है उसे हम क्या कहते हैं? कृत्रिम कहते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम एजी टॉन्सले ने किया था, तो ये बात सही है कि एजी टॉन्सले ने इकोसिस्टम शब्द को दिया था। दूसरा है, जो जीव अपना भोजन स्वयं उत्पादित करते हैं उन्हें स्वपोषित कहते हैं। जी हाँ, जो जीव जो है अपना भोजन स्वयं निर्माण करते हैं तो उसे हम स्वपोषित कहते हैं। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा उपभोक्ता अपने भोजन का उपभोग करता है। वियोजक अकार्बनिक पदार्थ को कार्बनिक पदार्थ में परिवर्तित करते हैं, तो इसमें कौन सा सही है? तो इसका आंसर देना है।
तो इसका आंसर हो जाएगा एक और दो सही है, तीन और चार गलत है। आइए देखते हैं इसको। पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? एजी टॉन्सले ने किया था। पारिस्थितिकी तंत्र के अंतर्गत जैविक संघटकों को दो भागों में हम बांटते हैं। पहला है स्वपोषित और दूसरा है परपोषित या दूसरे पे आश्रित कह सकते हैं। स्वपोषित संघटक क्या होता है? वे वे होते हैं जो प्रकाश संश्लेषण तथा रसायन संश्लेषण द्वारा अपना आहार स्वयं निर्मित करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? स्वपोषित कहते हैं। उपभोक्ता परपोषी जीव होता है। उपभोक्ता क्या होता है? परपोषी जीव होता है। ये प्रकाश संश्लेषण नहीं करते हैं। वियोजक कार्बनिक पदार्थों को अकार्बनिक पदार्थों में परिवर्तित करते हैं। वियोजक मतलब अपघटक क्या करते हैं? कार्बनिक पदार्थों को अकार्बनिक पदार्थों में परिवर्तित करते हैं और सड़ा गला कर वही उनका आहार होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इकोसिस्टम के संबंध में निम्न में से क्या सत्य है? प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादक पर न्यूनतम रूप से आश्रित है। प्राथमिक उपभोक्ता उत्पादकों से संख्या में अधिक होते हैं। उत्पादक प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक होते हैं। द्वितीयक उपभोक्ता अधिकतम होने के साथ साथ बहुत ही शक्तिशाली हैं। तो इसका आंसर है सी। उत्पादक क्या है? प्राथमिक उपभोक्ता से अधिक होते हैं, क्योंकि जब वही लोग खाना ज़्यादा बनाएंगे तभी तो हम लोग उसको खाएंगे। तो सबसे ज़्यादा क्या होते हैं? प्राथमिक उपभोक्ता नहीं, उत्पादक होते हैं। पारिस्थितिकी तंत्र में प्रत्येक पोषण स्तर से आगे बढ़ने पर ऊर्जा का ह्रास होता है। दस प्रतिशत का नियम लगता है यहाँ कि सौ अगर मेरे पास है तो हम उसमें से सिर्फ दस रुपये इस आगे वाले को देंगे, फिर ये दस में से कितना देगा? एक रुपये देगा। तो इसलिए होता है दस प्रतिशत का नियम जो है यही कहलाता है ऊर्जा का ह्रास। आगे बढ़ने पे इसका ह्रास होता जाता है। इसी कारण उत्पादकों की संख्या उपभोक्ताओं से अधिक होती है, मतलब उत्पादक जो भी भोजन बनाते हैं उनकी संख्या अधिक होती है उपभोक्ता से। पारिस्थितिकी तंत्र में शाकाहारियों की संख्या क्या होती है? मांसाहारियों से अधिक होती है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, नीचे दिए गए कथन और कारण है, इसको सही सुमेलित करना है कि कौन से सही है। पारिस्थितिकी तंत्र, पारिस्थितिकी तंत्र के विविध अवयव आपस में एक दूसरे पर निर्भर नहीं है। मानव क्रियाओं से वातावरण प्रभावित होता है। तो इसका आंसर क्या होगा बताइए? तो इसका आंसर हो जाएगा आर सही है लेकिन ए गलत है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा डी, ए गलत और आर सही। एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं।
एक पारिस्थितिकी तंत्र के विविध अवयव आपस में एक दूसरे पर परस्पर निर्भर करते हैं, जबकि वहाँ पे लिखा था कि निर्भर नहीं करते हैं। पारितंत्र जैविक व अजैविक घटकों से मिलकर बनी हुई एक रचना है। पारिस्थितिकी तंत्र में अजैव तत्वों के जैविक प्रवस्था में परिवर्तन, इन जैविक तत्वों के अजैविक रूप में पुनरागमन के रूप के प्रारूप को जैव भूरासायनिक चक्र कहते हैं। मानव क्रियाओं से वातावरण प्रभावित होता है। क्वेश्चन नंबर एट है, निम्नलिखित में से कौन कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है? धान का खेत, वन, घास का मैदान, झील। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, मानव निर्मित जो भी होता है वो कृत्रिम होता है। तो धान का खेत क्या है? मानव निर्मित है, इसलिए कृत्रिम पारिस्थितिकी तंत्र है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक पारिस्थितिकी तंत्र पृथ्वी के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला हुआ है? मरुस्थल, घास के मैदान, पर्वतीय, तो सामुद्रिक। तो इसका आंसर हो जाएगा समुद्र जो है पृथ्वी पर सर्वाधिक फैला हुआ क्षेत्र है। पृथ्वी के लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग पर जलीय पारिस्थितिकी तंत्र पाया जाता है। यह तंत्र विश्व के सर्वाधिक क्षेत्र पर फैला हुआ है, इसलिए यह सर्वाधिक स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र भी है। क्वेश्चन नंबर टेन है, निम्नलिखित में से कौन एक विश्व का विशालतम पारिस्थितिकी तंत्र है? समुद्र, घास के मैदान, वन, पर्वत। तो इसका आंसर है ए, समुद्र। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, सबसे अधिक स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? सागरी, महासागर, वन, पर्वतीय, मरुस्थल। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, सागरी या महासागरी पारिस्थितिकी तंत्र क्या है? सबसे स्थिर पारिस्थितिकी तंत्र है। ये हमारा नया चैप्टर है पारिस्थितिकी असंतुलन, तो इसको हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching friends.